Hello everyone, welcome to the BYJU'S Exam Prep. तो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो मेरा सेशन रहेगा that would be for the JK SET. तो आज हम जेके सेट का पार्ट थर्ड करने वाले हैं। जेके सेट के ऑलरेडी दो सेशन मैं ले चुकी हूँ और जिनका लिंक मैं आपको इसी सेशन के कमेंट सेक्शन में पेस्ट कर दूंगी, तो आप उन दोनों सेशंस को भी ज़रूर देखिएगा। और आज हम करेंगे इसका पार्ट थर्ड। अगेन हम यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट जितने पीवाईक्यूज़ हैं उनको कंसिडर करेंगे ताकि आप अपने कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कर सकें, दोबारा से रिफ्रेश कर सकें और ये आपको फ़ायदा पहुंचाएगा आपके अपकमिंग CSIR NET के लिए भी। तो मीनवाइल अगर आप किसी भी स्टेट में हैं और सेट का एग्ज़ाम दे रहे हैं या अगर आप CSIR NET को अभी टारगेट करके चल रहे हैं तो ये सेशंस जो हैं क्वेश्चन आंसर्स वाले आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। तो स्टूडेंट्स, हम इसको विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम सीधा सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो as you all can see, आज हम ले रहे हैं यहाँ पे part third of JK SET. Now let's begin. First question जो आपकी स्क्रीन पे students you can easily see is that second period consist of eight elements. यहाँ पे असर्शन रीजनिंग का ये क्वेश्चन है कि पीरियोडिक टेबल में सेकेंड पीरियड के अंदर हमारे पास एट एलिमेंट्स होते हैं। इसका रीजन यहाँ पर दिया गया है कि number of elements in each period is four times the number of atomic orbitals available in the energy level that is being filled. अब आपको दोनों चीजें यहाँ पे बतानी है। फर्स्ट ऑप्शन है कि बोथ असर्शन और रीजन जो है वो करेक्ट है, दोनों सही हैं और रीजन जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का। सेकेंड चॉइस आपकी है if both assertion and reason are true, दोनों सही हैं मगर रीजन जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है असर्शन का। थर्ड चॉइस है कि असर्शन सही है, रीजन गलत है, और फोर्थ चॉइस हमारे पास है कि असर्शन और रीजन दोनों ही गलत हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर अगर हम बात करें इसका करेक्ट ऑप्शन आप लोग भी खुद सोचो और फिर मैं इसका राइट आंसर आपको यहाँ पर देती हूँ। इसका राइट आंसर होगा सी। असर्शन बिल्कुल सही है कि सेकंड पीरियड के अंदर आठ एलिमेंट्स होते हैं। अब आठ एलिमेंट्स कैसे हो गए, जैसे सेकंड पीरियड है उसके अंदर टू एस है, टू पी है, तो टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने हो गए हमारे पास फोर। हर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स कितने आते हैं दो, तो टोटल हमारे पास एक एट इलेक्ट्रॉन्स यानी कि आठ एलिमेंट्स यहाँ पर आएंगे, ठीक है, क्योंकि हर एटॉमिक नंबर बढ़ता है तो नंबर ऑफ एक प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन लगातार इंक्रीज होता रहता है, उसे ही हम कहते हैं एटॉमिक नंबर बढ़ना। तो it means total number of elements यहाँ पे कितने होंगे आठ, ये बिल्कुल क्लियर है। Then comes number of elements in each period, वो फोर टाइम्स होता है एटॉमिक ऑर्बिटल का, वो फोर टाइम्स नहीं होता, वो कितने टाइम्स होगा टू टाइम्स। हर ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन लाई करते हैं तो वो टू टाइम्स होगा। तो यहाँ पे असर्शन हमारा सही है बट रीजन इसका सही नहीं है, तो रीजन यहाँ पे क्या हो जाएगा फॉल्स, करेक्ट स्टेटमेंट आपका यहाँ पे हो जाएगा थर्ड वन। तो I think ये क्वेश्चन आप सबको क्लियर हो गया होगा और ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का आपका केमिकल पीरियोडिसिटी वाले यूनिट में से रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं स्टूडेंट्स।
नेक्स्ट आपका एसिड एंड बेस से है ये क्वेश्चन। यहाँ पे पूछा गया है एक सोल्यूशन है जिसपे स्ट्रेंथ यहाँ पे दी हुई है टू एम की, फॉर्मिक एसिड का है और इसका आयनाइजेशन कितना हुआ है 0.95%। आपसे पूछा गया है के ए, तो एक बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल पोर्शन ही रहेगा यहाँ पर। अब इसको थोड़ा सा हम इसको सॉल्व करके देखते हैं, मेरे साथ साथ आप लोग भी सभी जने सॉल्व करें। तो आपके पास कंपाउंड दिया है formic acid, it means H C O O H. जब आयोनाइज होगा ये किसके अंदर ब्रेक हो जाएगा, H C O O minus along with H plus, right. अब हम क्या किससे कहते हैं कि स्टार्टिंग में इसकी कॉन्सेंट्रेशन सी, ये जीरो, ये जीरो, आफ्टर दैट क्या हो जाएगा, ये अल्फा, ये अल्फा और ये क्या हो जाएगा one minus alpha. Concentration term सबसे मल्टीप्लाई कर दें तो आपके पास ये कंडीशन हो जाएगी। अब यहाँ पर देखो अल्फा दिया हुआ है आपको कितना, 0.95% आयनाइज्ड। तो अगर मैं इनकी वैल्यू यहाँ पे रखूँ, कॉन्सेंट्रेशन दी है 2, 1 माइनस अल्फा, 0.95% है ना, 95 अपॉन क्या कर देंगे हम 100। इसी तरह से सी अल्फा में 2, अल्फा कितना हो गया अगेन 0.95 अपॉन 100, यहाँ पर भी 2 इंटू 0.95 अपॉन 100। तो ये हमने सबकी वैल्यूज रख दी। अब हमें पता है के के ए किसके वैल्यू के बराबर होगा, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, यानी कि H C O O minus then H plus upon क्या आ जाएगा एच सी ओ ओ एच, ये कंडीशन आ जाएगी आपके पास। अब इन सब की वैल्यूज, ये आपके पास एच सी ओ माइनस की, ये एच प्लस की और ये एच सी ओ एच की, सब वैल्यूज को जब हम यहाँ पर पुट करेंगे तो के की वैल्यू सॉल्व जब हम करेंगे, एच सी ओ माइनस की यहाँ से ये वाली पूरी वैल्यू पुट करोगे, एच प्लस की ये पूरी वैल्यू पुट करोगे और एच सी ओ एच की ये पूरी वैल्यू पुट करोगे। तो इस सबको जब आप सॉल्व करेंगे न्यूमेरिकली तो आपका आंसर आ जाएगा 1.8 point eight into ten raise to power minus four. It means आपका करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा बी वाला। तो आई होप ये क्वेश्चन सबको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अब हम मूव करते हैं। मेन ग्रुप एलिमेंट्स का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमारे पास compound N three P three F six दिया हुआ है। अब आपसे यहाँ पे नाइट्रोजन और फास्फोरस के लिए रिस्पेक्टिवली ज्योमेट्री पूछी गई है। तो देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर मैंने आपके लिए शो किया गया है। तो नाइट्रोजन स्टूडेंट्स यहाँ पे होता है S P three, S P two hybridization state में, it means trigonal planar geometry. Phosphorus होता है S P three hybridization, it means tetrahedral. तो आपसे पूछा गया है नाइट्रोजन के लिए एंड फास्फोरस के लिए। तो नाइट्रोजन के लिए हो गया प्लेनर और फास्फोरस के लिए हो गया टेट्राहेड्रल। तो आप ये चॉइस मैच कर सकते हो कि आपको ये वाली चॉइस कहाँ पर देखने को मिल रही है। तो हम देखेंगे ये हमें मिलेगा बी वाले में कि planar and tetrahedral would be the right answer. तो 52 का आंसर हो जाएगा आपका बी वाला। So let's move next question पे हम मूव करते हैं। अगेन ये असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स पे। यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके सामने दो कॉम्प्लेक्सेस दिए हुए हैं और ये देखो फर्स्ट कॉम्प्लेक्स दिया है निकल का ई एन के साथ और सेकंड वाले में निकल के साथ जुड़ा हुआ है एन एच थ्री।
अब आपसे पूछा गया है कि जो फर्स्ट कॉम्प्लेक्स है has a lower stability than second. पहले वाला जो कॉम्प्लेक्स है उसकी स्टेबिलिटी कम है सेकंड वाले से। और सेकंड रीजन, अ, जो यहाँ पे दिया हुआ है कि जो फर्स्ट कंपाउंड है इसकी ज्योमेट्री यहाँ पर ट्राइगोनल बाइपिरामिडल है। तो हम इन दोनों चीज़ों को वन बाय वन अगर स्टूडेंट्स यहाँ पे देखें तो सबसे पहले तो ज्योमेट्री आप देख सकते हो, ये ट्राइगोनल बाइपिरामिडल नहीं है, तो ये आप ज्योमेट्री देख सकते हो, ये निकल और इस तरह से ये छः से जुड़ा हुआ है। इट मीन्स यहाँ पे जो इसकी ज्योमेट्री रहेगी वो किस तरह से रहेगी, ऑक्टाहेड्रल। ये ज्योमेट्री कैसी रहेगी, ऑक्टाहेड्रल। तो इट मीन्स हमारे पास ये रीजन क्या हो गया, ये वाला तो गलत हो गया। सेकेंड अगर हम बात करें कि इस first complex has lower stability than the second, तो इसकी स्टेबिलिटी लोअर नहीं होगी। लोअर क्यों नहीं होगी, उसका रीजन है स्टूडेंट्स यहाँ पर, उसका रीजन क्या रहेगा अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे बाइडेंटेट लिगेंड जुड़ा हुआ है। तो बाइडेंटेट लिगेंड जुड़े होने के कारण हमेशा किलेट कंपाउंड्स बनेंगे। किलेट कंपाउंड्स बनेंगे तो उनकी स्टेबिलिटी क्या होती है, ज़्यादा। तो हम कहेंगे यहाँ पे इसकी स्टेबिलिटी क्या होगी, मोर। तो स्टेबिलिटी इसकी रहेगी मोर, स्टेबिलिटी मोर, बिकॉज ये कॉम्प्लेक्स कैसा हो गया हमारे पास, किलेट, किलेट कम हो गया। तो आई थिंक ये चीज़ सबको क्लियर होगी। तो 92 नंबर के क्वेश्चन का आपके पास यहाँ पे आंसर हो जाएगा if both assertion and reason are false. यहाँ पर दोनों ही फॉल्स हैं, दोनों ही स्टेटमेंट आपके पास बिल्कुल गलत हैं। यहाँ पे ये एक किलेटिंग लिगेंड है तो इससे स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, ज़्यादा। जब भी आपके पास किलेट फॉर्मेशन होगा, किलेट लिगेंड है, तो इट मीन्स स्टेबिलिटी यहाँ पे क्या हो जाएगी, ज़्यादा। स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, ज़्यादा, मोर स्टेबिलिटी। अब हम आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो 92 का हमारे पास आंसर हो गया डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देख सकते हैं the correct statement regarding the terminal, यहाँ पे पूछा गया है CO groups in the solid. आपके पास दो डिफरेंट कॉम्प्लेक्सेस दिए हुए हैं, तो करेक्ट स्टेटमेंट आपसे पूछा गया है इन दोनों के लिए क्या रहेगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे इन दोनों कॉम्प्लेक्सेस की यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर इजीली यहाँ पे आपके लिए दी हुई है, तो आप दोनों को इक्वली देख सकते हो कि ब्रिजिंग और टर्मिनल सीओ ग्रुप्स दोनों में किस तरह से हैं। अगर हम इसको वन बाय वन इन स्ट्रक्चर्स को आप देखेंगे तो फर्स्ट कॉम्प्लेक्स जो CO4 CO12 का है, फर्स्ट अगर आप कॉम्प्लेक्स को देखते हो 53, हाँ जी 53 नंबर का जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपका आएगा D. Number of bridging CO groups इस सेकंड वाले में क्या आएगा, जीरो। अब यहाँ पर वन बाय वन यहाँ पर देखते हो स्टूडेंट्स, ये फर्स्ट कॉम्प्लेक्स ये सेकंड कॉम्प्लेक्स की अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन क्या लिखा है, both have equal number of bridging CO ligand. तो आप ब्रिजिंग सीओ लिगेंड आप देख सकते हो फर्स्ट कॉम्प्लेक्स में ये वाले जो कॉम्प्लेक्स आपके जो लिगेंड्स हैं ये कैसे हो जाएँगे, ब्रिजिंग वाले। तो आपके पास यहाँ पर ये तीन ब्रिजिंग लिगेंड्स आएँगे, तो हम कहेंगे यहाँ पे तीन सीओ हमें ब्रिजिंग के फॉर्म में है। मगर सेकंड वाले में डायरेक्ट मेटल मेटल जुड़ा हुआ है, ब्रिज कहीं पर भी नहीं बन रहा, तो हम कहेंगे ब्रिजिंग यहाँ पर कितने हो गए, जीरो, राइट।
सेकेंड ऑप्शन देखो, number of bridging CO in CO, next वाला जो कॉम्प्लेक्स है आपका कोबाल्ट का, उसके अंदर नंबर ऑफ ब्रिजिंग लिगेंड चार दिए हुए हैं, तो हम कहेंगे ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया क्योंकि नंबर ब्रिजिंग कितने के हैं, तीन ही है हमारे पास। Then third, number of terminal CO, अगर हम टर्मिनल सीओ की बात करें, हमारा कौन सा कॉम्प्लेक्स, फर्स्ट वाले कॉम्प्लेक्स में, तो आप देखोगे यहाँ पे one two three four five six seven eight nine, तो ये वाले आपके पास क्या हो जाएँगे, सारे के सारे टर्मिनल वाली कंडीशन हो जाएगी। तो टर्मिनल हमारे पास कितने हो गए, नाइन, नाइन यहाँ पे टर्मिनल हो गए, ठीक है। जो डी स्टेटमेंट है सेकंड कॉम्प्लेक्स के लिए जो पूछा गया है उसमें कहा गया है ब्रिजिंग वाले कोई भी नहीं है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कोई भी ब्रिज नहीं है, यह सारे के सारे किस फॉर्म में है, टर्मिनल फॉर्म में है। तो ये पूरे के पूरे ट्वेल्व सीओ किस फॉर्म में है, टर्मिनल में, तो ब्रिजिंग यहाँ पे एक भी नहीं है, तो D would be the right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम यहाँ पे मूव करते हैं students. In oxy haemoglobin iron centre is present described by the following. ये हमने क्वेश्चन कई बार पहले भी किया है कि ऑक्सी हीमोग्लोबिन के अंदर आयरन किस स्टेट के अंदर होता है, तो इसका C would be the right answer, low spin iron second oxidation state में। नेक्स्ट आईयूपीएसी का बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था ये स्टूडेंट्स। हमें सिंपली यहाँ पे सबसे पहले नाम देखेंगे, फंक्शनल ग्रुप को हमने फर्स्ट नंबर दिया one two three four five six and seven, तो राइट ऑप्शन यहाँ पे इसका डी वाला आएगा। मगर कैसे आएगा देखो, सेवन पे क्या जुड़ा हुआ है, फेनिल ग्रुप, सात कार्बन का है तो क्या हो गया हेप्ट, थर्ड पे क्या हो गया ईन, टू पे क्या हो गया एल्कोहल। तो ये सारे ग्रुप्स आपने लगा दिए। अब आपको देखना है टू पे एस और थ्री पे ई, ये वाली कंडीशन देखनी है। तो टू वाले पे देखो ये आपका फर्स्ट ओ एच, ये आ गया आपका सेकंड, डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी दी, थर्ड आपने इसको दी, तो वन से टू, टू से थ्री, हमारी डायरेक्शन क्या हो गई आर। आर वाला कन्वर्ट हो जाएगा यहाँ पे एस में, क्योंकि अगर O H group plane of paper से नीचे है तो डेफिनेटली फोर्थ ग्रुप एच जो है वो प्लेन ऑफ पेपर से ऊपर होगा। तो स्टूडेंट इसका मतलब यहाँ पे हमें आर को किसके अंदर कन्वर्ट कर देना है, एस, तो टू एस ही मुझे मिल रहा है। थर्ड वाला जो है वहां पे हायर प्रायोरिटी के ग्रुप्स अपोजिट साइड है, इट मीन्स थर्ड पे ई कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, तो थर्ड पे ई ही दिया हुआ है। तो 62 क्वेश्चन का हमारे पास राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, D would be the right choice. चलिए उसके बाद ये क्वेश्चन हमने पहले भी बहुत सारे सेगमेंट्स में किया हुआ है, that is identify the aromatic compounds among the first to third. इनमें एरोमेटिक कंपाउंड्स कौन-कौन से होंगे, तो देखो इस वाले फर्स्ट के अंदर यहाँ पे मैंने आपको यहाँ पे क्लियर पिक्चर दी है, फर्स्ट और इस वाले में आप देख सकते हो इंटरनल हाइड्रोजन्स का रिपल्शन होता है। ये वाले में क्या होगा कि इंटरनल हाइड्रोजन रिपल्शन, रिपल्शन।
और इस रिपल्शन के कारण ये नॉन प्लेनर हो जाएगा। नॉन प्लेनर तो यानी कि एरोमेटिसिटी की कंडीशन फुलफिल्ड नहीं होगी, तो हमारे पास ये सिस्टम कैसा हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक। मगर इन दोनों इंटरनल हाइड्रोजन्स को यदि हम हटा दें, किसी बॉन्ड के थ्रू इसको हम जोड़ दें या इसमें हमने ऑक्सीजन को लगा दिया, तो इट मीन्स ये दोनों सिस्टम कैसे हो जाएँगे, एरोमेटिक। तो फर्स्ट और जो आपके पास थर्ड वाली, आपके पास यहाँ ये दोनों ही, सॉरी सेकेंड और थर्ड, ये एरोमेटिक सिस्टम हो जाएँगे। तो C would be the right choice. First नहीं होगा, फर्स्ट वाला आपका नॉन एरोमेटिक होगा, मगर आप देख सकते हो ये भी एरोमेटिक सिस्टम बन जाएगा और ये भी एरोमेटिक सिस्टम बन जाएगा। तो आई थिंक ये सबको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम मूव करते हैं। ये रिएक्शन मैकेनिज्म का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर पूछा गया है which of the following statement describes the nucleophilic substitution product obtained from the following reaction. आपको ये कंपाउंड दिया हुआ है एस टू ब्रोमोब्यूटेन और उसकी रिएक्शन अमोनिया से कराई है नॉन पोलर सॉल्वेंट में। अब नॉन पोलर सॉल्वेंट है, इट मीन्स आप रिएक्शन करा दीजिए एस एन टू मैकेनिज्म से। अब आप देखिए प्रोडक्ट आपको किस तरह से मिलेगा। तो ये जो कंपाउंड दिया हुआ है इसको मैंने फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूले में इस तरह से लिखा, इस तरफ एच है, इस तरफ मेरे पास क्या है, बी आर है। ऊपर क्या जुड़ा हुआ है, सी एच थ्री ग्रुप, और नीचे की तरफ क्या है, इथाइल ग्रुप। अब इस पे अगर एन एच थ्री की रिएक्शन हम कराएँ और एस एन टू मैकेनिज्म करा दें तो इसका मतलब एन एच टू ग्रुप अब की बार इस साइड आएगा, क्योंकि बी आर अगर यहाँ पे है, आपको इन्वर्जन कराना है तो इट मीन्स अब प्रोडक्ट हमारा कैसा हो जाएगा, एन एच टू इस जगह पर आ जाएगा, एच यहाँ पर रहेगा, सी एच थ्री यहाँ पे रहेगा, इथाइल यहाँ पर रहेगा। क्लियर। अब हम इनको प्रायोरिटी के बेसिस पे नंबर देंगे। नंबर वन हमने इसको दिया, नंबर टू इसको दिया, नंबर थ्री इसको दिया, फोर्थ हाइड्रोजन को दिया। तो वन से टू, टू से थ्री जब हम मूव करेंगे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम मूव कर रहे हैं, इट मीन्स क्या हो जाएगा, एस। मगर फोर्थ प्रायोरिटी का ग्रुप हॉरिजॉन्टल लाइन में है तो एस को मैं कन्वर्ट कर दूँगी आर के अंदर। तो अब मेरे पास करेक्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे 44 नंबर क्वेश्चन का क्या रहेगा, ये वाला। This reaction yields R two aminobutane, हमें आर मिल रहा है एज द मेजर प्रोडक्ट। तो ये आर कॉन्फ़िगरेशन वाला हमें एक मेजर प्रोडक्ट के रूप में यहाँ पे मिलेगा। तो 44 का आंसर हो जाएगा ए। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। और जितने स्टूडेंट्स इस सेशन को देख रहे हैं, do like the session, right. अब रिएजेंट से हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आता है कि which reaction condition would be the best अगर हम एल्काइन को एल्कीन में कन्वर्जन कर रहे हैं और हमें सिस फॉर्म बनाना है। तो सिस फॉर्म बनाने के लिए बेस्ट रिएजेंट हमें पता है लिंडलार कैटलिस्ट लेते हैं। तो लिंडलार कैटलिस्ट देखो यहाँ पर दिया हुआ भी है, पीडी कैल्शियम कार्बोनेट और आपने लेड का इसके साथ सॉल्ट लिया एसिटेट। एल्काइन को एल्कीन में बदलता है, मगर सिस फॉर्म में, और आगे एल्केन में नहीं लेकर जाता, तो ओवर रिडक्शन यहीं यहाँ पर नहीं होगा। इसके लिए हम क्या ले सकते हैं, साथ में क्विनोलिन, इस तरह के रिएक्टेंट्स और ले लेते हैं ताकि आगे ये एल्केन तक नहीं जाए। तो that means second would be the right option, six का बी सही आंसर होगा। देन कम्स आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपली पेरिसाइक्लिक का है। तो पेरिसाइक्लिक में देखिए आपसे रिएक्टेंट पूछा गया है और प्रोडक्ट एंड में अगर हम देखें ये दोनों ग्रुप्स की स्टीरियो डिफरेंट है, मतलब एक प्लेन ऑफ पेपर से ऊपर है, एक प्लेन ऑफ पेपर से नीचे है। इसका मतलब हमें ट्रांसफॉर्म लेना पड़ेगा और ट्रांस लेंगे, सुप्रा सुप्रा एडिशन होगा तो इट मीन्स लेना भी ट्रांस पड़ेगा, और एंट्रा अगर कहीं आ रहा है तो हम सिस ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें एडिशन देखना पड़ेगा ये किस तरह से होगा। तो सिलेक्शन रूल लेंगे four N, four N plus two, thermal photochemical. Now intra supra, supra supra, supra supra, intra supra, ये सिंपली फोर प्लस टू का एडिशन है, थर्मल कंडीशन है, इट मीन सुप्रा सुप्रा होगा। तो जो आपको स्टीरियो प्रोडक्ट में दिख रही है वही स्टीरियो आपको लेनी पड़ेगी। इट मीन्स आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। तो हमने क्या किया, सिंपली इसकी रिएक्शन इसके साथ करेंगे, तो एक इलेक्ट्रॉन इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर और इसका एक इधर, एक इधर, तो ये एक पीछे की तरफ, एक आगे की तरफ, यही चीज आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इट मीन्स ये सुप्रा सुप्रा सिंपली एडिशन होगा। तो आई थिंक सबको ये चीज क्लियर हो गया, आंसर इसका हो जाएगा A. Then comes a tripeptide is written as glycine, alanine, glycine. तो करेक्ट स्ट्रक्चर ट्राइपेप्टाइड का क्या होगा? अब इसका मतलब आपके पास पहले ग्लाइसिन लेना है, फिर एलानिन लेना है, फिर ग्लाइसिन लेना है। तो करेक्ट स्ट्रक्चर यहाँ पर क्या होगा? तो देखो आपके पास कंडीशन क्या हो जाएगी, जैसे, अ, सिंपली हमने कहा एक तरफ एन एच टू, फिर कार्बन, ग्लाइसिन में आर की वैल्यू एच होती है, राइट, देन सी ओ ओ एच। इसकी रिएक्शन एनालिन से करानी है। तो अब नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, फिर से एनालिन लेंगे, तो यहाँ पर N H two, then C H, R की वैल्यू क्या आ जाएगी C H three, then come C O O H. Third unit में N H two, then C H, then H and then C O H. तो ये हमें सीक्वेंस रखनी पड़ेगी। तो अगर करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हम देखेंगे तो ये वाला आ जाएगा। देखो ये सी एच टू ग्रुप यानी कि ग्लाइसिन, ये सी एच थ्री की वैल्यू आ गई, इट मीन्स एलानिन, ये again C H two, it mean glycine. तो ये हमारे पास B would be the right choice. चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पर अब बहुत, अ, अच्छा क्वेश्चन एक टर्म सिंबल और स्पेक्ट्रोस्कोपी में फिजिकल का आया है। देखो इन जनरल अपन जब टर्म सिंबल्स निकालते हैं तब हम क्या कराते हैं, two S plus one L J, ठीक है। अब वही चीज आपको यहाँ पे यूज करनी है। Term symbol for the ground state of B two के लिए ये आपको दिया गया है, right. The total spin and total orbital angular momentum, तो एस और एल की वैल्यू आपको निकालनी है। अब जैसे वहां पर अपन कैसे यूज करते हैं जब हम एटॉमिक टर्म सिंबल्स निकालते हैं, तो सिंपली आप क्या करते हो, two S plus one L J, right. अब आपसे एस और एल की वैल्यू यहाँ पर पूछी गई है, राइट।
Two S plus one, two S plus one, ये वैल्यू किसके बराबर आ रही है, थ्री के बराबर आ रही है। तो इस वैल्यू को हम किसके बराबर रखेंगे, थ्री के, राइट। तो इट मीन्स टू एस किसके बराबर आ गया, टू के, और एस किसके बराबर आ गया, two by two that is one के। तो पहली चीज तो ये क्लियर हो गई, इसका आंसर आ जाएगा सी। तो पहली चीज क्या क्लियर हो गई कि एस की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, वन, राइट। अब आपको एल निकालना है, तो एल की वैल्यू आप कैसे निकालोगे, यहाँ पर देखो सबसे पहले जैसे जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, इसके लिए अपन निकालते थे ना जैसे एस पी डी एफ ये लिखते थे। अब यहाँ पर जो हम टर्म सिंबल्स लिखेंगे मॉलिक्यूलर वाले में, तो इसमें देते हैं इस तरह से सिग्मा, सिग्मा के बाद आता है पाई, पाई के बाद अगर यहाँ पे हमारे पास आता है डेल्टा, और डेल्टा के बाद आपके पास आ जाता है फाई। आई थिंक अगर ये पीछे मेरे थोड़ा सा हिडन हो रहा है तो मैं यहाँ पे दोबारा लिख देती हूँ एल की वैल्यू जीरो वन टू थ्री। आप इसमें एटॉमिक वाले में लिखते हो एस पी डी एफ। अब यहाँ पे इसके लिए यूज करेंगे हम सिग्मा, ठीक है। सिग्मा के बाद पाई, पाई के बाद आपके पास आ जाएगा डेल्टा, डेल्टा के बाद आ जाएगा फाई। अब आप खुद देखो आपको यहाँ पे सिग्मा दिया हुआ है, इट मीन्स यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या हो गई, जीरो। तो एल की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। तो एस की वैल्यू वन, एल की वैल्यू जीरो, तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी वाला। नेक्स्ट पे हम मूव करते हैं यहाँ पर कि आपके पास बिल्कुल सिंपल वीबीटी का कॉन्सेप्ट है कि आपके पास दो हाइड्रोजन के एटम्स हैं, दोनों मिलके एच टू का मॉलिक्यूल बना रहे हैं। तो देखो वन एस से one is an atomic orbital one S का, उसके लिए हमने लिया कंटेनिंग एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन पे। इसकी आपने रिएक्शन एक तरह से एच बी से कराई और आपसे पूछा गया है then which of the following terms would not appear in the valence bond. तो एच ए का एक एटम, एच बी का दूसरा एटम, दोनों वीबीटी में क्या करते हैं, कंबाइन करके एच टू का मॉलिक्यूल बनाते हैं। अब कौन सी कंडीशन यहाँ पर नहीं होगी, तो देखो यहाँ पर ये वाला इसका करेक्ट ऑप्शन है डी वाला। डी वाला क्यों है इसमें, यानी कि ए भी नहीं होगा डी भी नहीं होगा। उसका रीजन देखो, फर्स्ट एच ए में यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन एसोसिएटेड, बी में एक इलेक्ट्रॉन एसोसिएटेड, ऐसे ही बी में पहला इलेक्ट्रॉन एसोसिएटेड, एस ए में दूसरा, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे जब ओवरलैपिंग हो जाती है उसके बाद आप इनके बीच में डिफरेंशिएट नहीं कर सकते, कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी एटम से एसोसिएट हो सकता है। मगर ये कंडीशन नहीं होगी ना कि एस ए, ये आपकी कोवेलेंट की कंडीशन बता रही हूँ, और एस ए दोनों आपने लिए, इधर एस बी और एस बी लिए, तो ये कंडीशन नहीं होगी। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए और डी। तो यहाँ पर इट वुड नॉट अपीयर, ये कंडीशंस नहीं अपीयर होंगी, राइट। तो D would be the right answer इसमें। अब सिंपल यहाँ पे एक फिर से स्टैटिस्टिकल थर्मो का आपका एक क्वेश्चन यहाँ पर आया है। एक ट्रांसिशनल पार्टीशन फंक्शन है आर्गन के लिए, वॉल्यूम दिया है वन लीटर, टेम्परेचर दिया है थ्री हंड्रेड केल्विन और वेवलेंथ आपको इतनी दी है। तो अब आपसे पूछा गया है किस तरह से आप इस चीज़ को निकालोगे। तो यहाँ पे एक पहले मैं सबसे पहले आपको एक फॉर्मूला बताना चाहूँगी।
ये होता है टू पाई। अब सिंपल आपको वैल्यूज रखनी है, एम फिर then K B then T upon H square और यहाँ पर आ जाएगा three by two and then V. ये सारी आप वैल्यूज वन बाय वन रखते रहेंगे। के बी की वैल्यू हमें पता है कितनी होगी बोल्ट्जमान कांस्टेंट की, that is one point three eight ten raise to power minus twenty three joule K inverse, right. तो एक चीज के बी हमें पता चल गया। टेम्परेचर हमें थ्री हंड्रेड दिया हुआ ही है, टू और पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर। अब आपके पास एच की भी आपको वैल्यू पता है, प्लैंक कांस्टेंट की भी, प्लैंक कांस्टेंट की कितनी आ जाएगी six point six into ten raise to power minus thirty four joule second. तो इट मीन्स आपके पास एच भी आ गया। अब आपके पास क्या बचा यहाँ पे, सिर्फ मास, राइट। तो ये मास जो होगा ये मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, आर्गन के केस में होता है thirty nine point nine four eight gram mole inverse, ठीक है। ये कंडीशन ये मास की आ गई। अब ये सारी वैल्यूज को जब आप स्टूडेंट्स पुट अप कर दोगे तो आपका राइट आंसर ये वाला आ जाएगा two point four four into ten raise to power twenty nine. इसको आप सॉल्व करके रखना, टू यहाँ सबसे पहले टू लिखोगे, पाई की जगह आप थ्री पॉइंट वन फोर लिख दोगे, देन के यहाँ पे m आपको मैंने निकाल के बताई दिया, आपका ये m की वैल्यू आ जाएगी। M की वैल्यू के बाद आप क्या रख दोगे यहाँ पे के बी की value and then T upon H square. जब ये सारी वैल्यूज रख दोगे तब आप देखना आंसर आपका ये आ जाएगा। क्लियर? अच्छा, एक आपके पास यहाँ पे इन सबको हाँ जी सॉल्व करोगे तो आपका two point four four into ten raise to power twenty nine. और v कैसे निकालोगे, एक v का और देख लो, v का मतलब वन लीटर आपको दिया हुआ है ना, इसका मतलब ten raise to power minus three metre cube. तो v को आप यहाँ पे इस तरह से सॉल्व कर लोगे। तो आई थिंक इस चीज को आप करके देखिएगा, आपको कोई भी डिफिकल्टी नहीं आएगी। देन आपके पास अगेन केमिकल काइनेटिक्स का आ गया, what is the activation energy for the reaction if its rate double when the temperature is raise to twenty से थर्टी फाइव डिग्री। तो आपसे सिंपली ये पूछा गया है कि एक्टिवेशन एनर्जी आपको बतानी है अगर आपने रेट डबल कर दिया तो फॉर्मूला क्या लगाएंगे हम, log K two upon K one, right. ये किसके बराबर होता है, E A upon two point three zero three R, then comes T two minus T one upon T one T two, right. अब यहाँ पर आपको रेट डबल का है तो इसका मतलब ये तो क्या हो गया लॉग टू के बराबर। ई की वैल्यू आपको निकालनी है two point three zero three, R की वैल्यू हम क्या रखेंगे एट पॉइंट थ्री वन फोर यहाँ पर रख देंगे। Then comes T two minus T one, ये कितना आएगा फिफ्टीन, और टी वन और टी टू को मल्टीप्लाई कर दें तो टू नाइन्टी थ्री मल्टीप्लाइड बाय तीन सौ आठ। अब इन सबको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपकी ई की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी थर्टी फोर पॉइंट सिक्स सेवन, यहाँ पे इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन आपका सी वाला हो जाएगा। तो C would be the right option.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, a plane in a crystal intersects the axis at, तो आपके पास टू ए, थ्री बी और थ्री सी, ये कंडीशन इंटरसेप्ट्स यहाँ पे दिए हुए हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर ये आपको कितना दिया हुआ है, टू का ए, थ्री का बी और थ्री का सी, राइट। अगर मैं इसको इन्वर्स करूंगी तभी मैं मिलर निकाल सकूंगी, तो इसका मतलब one by two, one by three और वन बाई थ्री। राउंड फिगर इसको करने के लिए अब मिलर में हम क्या करेंगे, फ्रैक्शन में नहीं हो सकता तो एलसीएम लेके इनको सबको मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स से, तो one by three six, one by three six, तो आपके पास आंसर आ जाएगा थ्री टू टू। ये आपके एच के एल आ गए, तो आपका इट मीन्स नाइन्टी एट का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी वाला, यानी कि थ्री टू टू। देन कम्स आपका अगेन डाटा एनालिसिस का एक क्वेश्चन है कि if the energy of the particle can either be one two three four units और उसकी प्रोबेबिलिटी दी गई है one by ten, two by ten, three by ten, four by ten, तो एवरेज एनर्जी कैसे निकालोगे? तो बिल्कुल सिंपल है स्टूडेंट, जैसे एक है हमारे पास जिसकी एनर्जी आपको कितनी दी वन बाई टेन, दूसरा जो है ये टू नंबर यहाँ पे दिया हुआ है इसके लिए कितनी दी टू बाई टेन, तो इसको मल्टीप्लाई कर दिया टू बाई टेन, देन थर्ड वाले की थ्री बाई टेन, देन फोर्थ वाले की फोर बाई टेन, राइट। तो आपने ये सारे के सारे सीक्वेंस लिए तो आपके पास क्या आ जाएगा वन बाई टेन प्लस ये क्या हो जाएगा फोर बाई टेन प्लस थ्री थ्री ज़ा क्या हो जाएगा नाइन बाई टेन प्लस फोर फोर ज़ा क्या हो जाएगा सिक्सटीन बाई टेन। ये सारे को जब आप सॉल्व करोगे ना तो ये आपका थर्टी बाई टेन आएगा, इट मीन्स थ्री, तो थ्री यानी कि आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे बी वाला, आपका आंसर आ गया थ्री। देन बिल्कुल सिंपल सा ये माइक्रोवेव, अ, स्पेक्ट्रो का क्वेश्चन है कि which of the following molecules does not show the pure rotational microwave absorption. इसका मतलब जिसके अंदर जीरो डायपोल मोमेंट है तो वो नहीं दिखाएगा, तो सेवेंटी वन का आंसर आपका क्या हो जाएगा एन टू, क्योंकि इसके अंदर क्या हो जाएगा आपके पास zero dipole moment, zero dipole, तो इसीलिए ये इनएक्टिव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। Compared with the conjugated diene, the UV visible absorption spectrum of a conjugated triene will change in the way. इसका मतलब डाइइन से हम कहाँ पे चले गए ट्राइइन, तो हमारा क्या हो गया कंजुगेशन बढ़ गया। अब जब कंजुगेशन बढ़ गया तो आपका दोनों चीजें लैम्डा और ई दोनों ही इंक्रीज होते हैं, तो करेक्ट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा डी वाला। देन अब आपसे सिंपल, अ, ई एस आर का क्वेश्चन पूछा गया है कि मिथाइल रेडिकल कितनी लाइन शो करता है, तो आपके पास एक तरह से मिथाइल रेडिकल है टू एन आई प्लस वन, ये हाइड्रोजन की पीक क्या करेगा, हाइड्रोजन इसको स्प्लिट कराएगा, हाइड्रोजन के लिए आई की वैल्यू होती है हाफ, तो सिंपली आप एन प्लस वन का फॉर्मूला लगा सकते हो, थ्री प्लस वन इसका मतलब फोर, तो यहाँ पर ई पी आर लाइंस कितनी आ जाएंगी मिथाइल रेडिकल के अंदर फोर, तो सेवेंटी टू का आपका आंसर हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। How many vibration modes are possible for benzene. अब देखो बेंजीन के लिए नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है तो थ्री एन माइनस सिक्स हम यूज करेंगे। थ्री एन कितनी वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर सिंपली ट्वेल्व और माइनस सिक्स, तो ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स माइनस सिक्स, इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन आपका कितना आ जाएगा थर्टी, और थर्टी आपको दिया हुआ है थर्ड वन पे। नेक्स्ट आपके पास है melting point of the particles in the nano form. अगर नैनो फॉर्म में कोई आ जाता है तो मेल्टिंग पॉइंट हमेशा डिक्रीज हो जाता है स्टूडेंट्स, इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो अगर कोई भी मटेरियल है नैनो फॉर्म में हम ले रहे हैं तो मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज होगा। जैसे सोडियम क्लस्टर वन थाउजेंड एटम्स का है वो टू एटी एट पे मेल्ट करता है, और अगर क्लस्टर ले लिया ऑफ टेन थाउजेंड का तो उसका मेल्टिंग पॉइंट होता है थ्री हंड्रेड तीन, और बल्क है तो उसका मेल्टिंग पॉइंट आ जाएगा थ्री सेवेंटी वन। तो जैसे जैसे नैनो वाली कंडीशंस आएगी, नैनो फॉर्म आएगा, मेल्टिंग पॉइंट धीरे धीरे क्या हो जाएगा, डिक्रीज होता रहेगा। So that would be B would be the right answer. So these are, uh, some important P Y Q students जो आज हमने जम्मू कश्मीर सेट के लिए हैं। तो आई होप आपने बहुत सारी चीज़ों का आज रैपिड रिवीजन कर लिया होगा थ्रू द PYQs। सेशन अगर पसंद आए तो डू लाइक द सेशन। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, BYJU'S Exam Prep चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को, ताकि आप तक सारे नोटिफिकेशंस पहुंच सके। और सेशन को जितना भी शेयर कर सकते हैं ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स के ये सब नॉलेज काम आ सके, उसको शेयर करिएगा। So have a nice day, thank you so much.